तो इती आज की दस बड़ी खबर आई याब आज की बड़ी खबर आपको बता दिये प्रधार मंत्री मोदी का आज अलिगढ का दौरा है प्रधार मंत्रियों अलिगड को देंगे दो बड़ी सौगाते राजा महिंद्र प्रताप सिंग यूनिवर्सिटी के अधार शिला रखेंगे प्येम मोदी डिफेंस कोरिडोर का भी आज उधगातिन करने वाले है अलिगड मुस्लिम यूनिवर्सिटी और राजा महिंद्र प्रताप स्टेट यूनिवर्सिटी प्येम मोदी की अलिगड यात्रा से पहले यही दो नाम अख़वारों की हेडलाइन्स है और लोगों की जुबान पर चर्चा का विशे भी अलिगड में प्रधान मंतिर राजा महिंद्र प्रताप यूनिवर्सिटी की आधार शुला रखेंगे और इसके साथ ही योगी सरकार के दावे के मताबिक यूपी की एक और बड़ी यूनिवर्सिटी के निर्मान का रास्ता खुल जाएगा आम आदमी के नजरिये से देखें तो कुछ सवाल अपने आप मन में उठते हैं जब अलिगड में पहले से एम्यू जैसी यूनिवर्सिटी है तो फिर एक और बड़ी यूनिवर्सिटी की ज़रूरत क्यों अलिगड इतना बड़ा जिला नहीं है जहां दो-दो वर्ल्ड क्लास यूनिवर्सिटी हूँ या फिर राजा महिंदर परताप सिंग यूनिवर्सिटी एक अलग सोच को जवाब देने का तरीका है वो सोच जो एम्यू में लगतार परवान चड़ रही है इन ही सवालों का जवाब तलाशने की कोशिश करते हैं जिसमें पहला मुम्किन जवाब नजर आता है एम्यू के कट्टर पंथी तबके को जवाब देना देश की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटीज में से एक एम्यू में पिछले कुछ सालों के अंदर हालात बदले हैं चाहे C.E.A. विरोध के नारे पर हिंसा हो या फिर यूनिवर्सिटी के अंदर एक आतंकी का नमाजे जनाजा पढ़ा जाना और फिर कल्यान सिंग के निधन पर वी सी को कुछ छात्रों से थमकिया मिलना इन दिनों एम्यू पढ़ाई से ज्यादा कटरपंथी तकरीरों के चलते हेडलाइन्स में आती है क्या मान लिया जाए कि मोदी और योगी राजा महेंदर परताप सिंग यूनिवर्सिटी के जरिये इस कटरपंथ को जवाब देना चाहते हैं क्या मोदी का इरादा ये संदेश देना है कि शिक्षा के संस्थान कभी भी कटरपंथ की नरसरी नहीं बन सकते हैं और अगर ऐसा है तो ऐसे सिक्षन संस्थानों के विकल्ब तयार किये जा सकते हैं हलाकि बीजेपी की माने तो इस यूनिवर्सिटी का मकसद राजा महेंदर परताप के योगदान का सम्मान करना है राजा मेहन पताप सिंग जो जाट राजा के रूपे जाने जाते थे अफगानिस्तान में उनने एक अंग्रेजों से लड़ते वे एक अंतरिम सरकार का गटन भी किया था और जो पहला टेक्निकल विद्याले है मैं समस्ताओं एसिया में होगा वो उन्होंने वर्णदावन में मुत्रा में बनाया था मदर मौनमाली जी ने उसका उद्खाटन किया था राजा महेंदर परताब का सम्मान है और साथ ही है एम यु के कुछ हिस्सों के अंदर वो जिन्ना परस्ती जिसे लेकर लगतार आरोप लगते रहे हैं जिस जिन्ना ने पाकिस्तान को बनाया उसकी तस्वीर एम यु में लगी रही लेकिन जिन राजा महेंदर परताब ने एम यु के लिए सेंकड़ो एकर जमीन दे दी उनका जिक्र भी यूनिवर्सिटी के बड़े-बड़े कारिक्रमों में नहीं किया जाता है तो क्या ये माना जाए कि इसी जिना परस्ती को जवाब देने के लिए ये यूनिवर्सिटी तयार की जा नहीं है क्या पाकिस्तान बनाकर देश का बठवारा करने वाले मुहमद अली जिना का इस्तिकवाल करने वालों को आईना दिखाने के लिए राजा महिंदर परताप की विरासत को हकीकत की शकल दी जा रही है टीम न्यूस निशन